नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Singh आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल कॉमर्स ग्रोथ पे। दोस्तों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू पे बात करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि क्लास ट्वेल्थ के बाद जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो क्या करते हैं, अपने graduation में एडमिशन लेते हैं। graduation करने के लिए तीन साल का जो graduation का तीन साल या चार साल का जो भी कोर्स होता है उसमें एडमिशन लेते हैं। और ये जो स्टूडेंट होते हैं वो अपने graduation में उसी प्रकार पढ़ाई करते हैं जिस प्रकार ये लोग ट्वेल्थ में पढ़ाई करते थे। बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं, सभी स्टूडेंट का मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो graduation का पढ़ाई उसी फ्लो में करते हैं जिस फ्लो में वो ट्वेल्थ का पढ़ाई करते थे। हमारा कहने का मतलब क्या है कि आप जब ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाई करते थे तो आप 90 percent, ninety five percent, ninety seven percent के लिए पढ़ाई करते थे। आप 90 प्लस के लिए, 80 प्लस के लिए पढ़ाई करते थे। तो उसमें आपको छः से सात घंटे डेली का पढ़ाई करना होता था, पाँच घंटा का छः घंटा डेली पढ़ाई करना होता था। बट क्या आप पाँच छः घंटा आप graduation में भी देंगे? आपको ये लगता है कि ये वर्थ होगा? अगर आप पाँच छः घंटा graduation में भी दे रहे हैं तो हमारे अकॉर्डिंग आप ये अच्छे नहीं कर रहे हैं और कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली इसका प्रभाव आपके लाइफ पे पड़ने वाला है। आप टाइम को अच्छे से यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। अगर graduation में भी आप छः घंटा देंगे पढ़ने के लिए और आप सोचेंगे कि हमारा अच्छा नंबर आए, अच्छा नंबर तो आ जाएगा, बट इसका इनडायरेक्टली आपके लाइफ पे इम्पैक्ट ज़रूर पड़ेगा। क्या लाइफ पे इम्पैक्ट पड़ेगा, आइए इसको भी समझते हैं। अगर मान लीजिए आप छः घंटे में अगर दो घंटे ही graduation को देते हैं तो भी आप अच्छा नंबर ला सकते हैं, तो भी आप फिफ्टी प्लस सिक्सटी प्लस ला सकते हैं, ठीक है। बट हाँ, अगर पाँच से छः घंटे पढ़ेंगे तो आप अस्सी प्लस ज़रूर ला देंगे, बट अस्सी प्लस का यूज क्या कर पाएंगे? क्या आप जो पचास परसेंट लाएगा उससे आप आगे निकल जाएंगे? बिल्कुल नहीं। graduation में आपके मार्क्स का एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट कोई वैल्यू नहीं होता है। तो आपको बता दें, जो स्टूडेंट चाहते हैं कि हम ट्वेल्थ में जैसे पढ़ते थे उसी प्रकार हम graduation में भी पढ़ें और छः घंटे सात घंटे अपना डिवोट करें graduation की पढ़ाई में, तो कहीं ना कहीं ये वर्थ नहीं होगा आपके लिए। तो दोस्तों, मैं आपको सजेस्ट करूंगा यही कि आप अपना graduation का पढ़ाई जो है वो कहीं ना कहीं दो से ढाई घंटे का ही बीच में रखिए डेली का, और बाकी जो समय बचता है आप अपने स्किल डेवलपमेंट पे काम कीजिए। उस समय में आप अपने आप को डेवलप कीजिए, अपने स्किल को डेवलप कीजिए और अपने स्किल पे काम कीजिए। जैसे कि आप कुछ शॉर्ट टर्म कोर्स कर सकते हैं अलग से, कुछ शॉर्ट टर्म डिप्लोमा कर सकते हैं, साल भर का जो डिप्लोमा होता है, तो आप वहाँ टाइम दीजिए। वहाँ टाइम दीजिएगा तो कहीं ना कहीं आपका स्किल डेवलप होगा, और स्किल डेवलप होगा ना तो कहीं ना कहीं आपको जॉब लेने में आसानी होगी, तो आपको जॉब लेने में यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन आप अगर सिर्फ graduation करके और आपके पास कोई पर्सनल स्किल्स नहीं है, कोई अलग से आप अपने आप को डेवलप नहीं किए हैं, तो कहीं ना कहीं आपको जॉब लेने में दिक्कत आएगा। चाहे आप अस्सी मार्क्स भी ला लिए graduation में तो क्या हुआ, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अपने टाइम को आप अच्छे से और अच्छे जगह पर यूटिलाइज कीजिए, ना कि फालतू जगह पे। फालतू जगह बोलने का मतलब नहीं है, ये नहीं है कि आप graduation में पढ़िए ही मत, आप graduation को आपको पढ़ना है, बट एक लिमिटेड समय देना है उसको। आप ऐसा नहीं कि आप जैसे ट्वेल्थ में पढ़ते थे छः घंटे सात घंटे आप अपने ट्वेल्थ को देते थे, उसी प्रकार आप graduation को अपने छः घंटे सात घंटे नहीं दे सकते हैं। अगर देते हैं तो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली आपके लिए नुकसानदायक ही होगा।
तो आपके पास जितने भी एक्स्ट्रा टाइम हो रहे हैं, अपने टाइम को बचाइए और बचा कर कहीं ना कहीं दूसरे एक्टिविटी में लगाइए, क्योंकि सिर्फ graduation करने से सब कुछ नहीं होने वाला है। सिर्फ graduation पास करने से आप अच्छे अच्छे पद पे नहीं पहुंच पाएंगे, तो कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा कुछ करना पड़ेगा graduation के साथ साथ, ठीक है, तब जाके आप कहीं अच्छे पद पे पहुंच जाएंगे। तो हमारा सजेशन यही होगा कि आप अपने आप को टाइम बचाइए, अपना जो graduation का टाइम जितना दे रहे हैं उसमें से टाइम को रिड्यूस कीजिए, graduation को कम से कम समय देने की कोशिश कीजिए, यानी कम से कम इतना समय दीजिए कि उसका पढ़ाई हो जाए, ठीक है, हम पास हो जाएं आराम से, पास में कोई संदेह ना हो, ठीक है। तो इतना पढ़ाई कीजिए, मतलब मिनिमम दो घंटा कर सकते हैं, ढाई घंटा कर सकते हैं डेली का, ठीक है। लेकिन इससे ज़्यादा अगर आप टाइम देते हैं तो कहीं ना कहीं वो सही नहीं होगा और इनडायरेक्टली आपके लाइफ पे इम्पैक्ट इसका पड़ेगा। तो हम ज़्यादा बोलें, यही बात बोलेंगे, बार बार यही बात आपको बोल रहे हैं और वीडियो में भी यही रिपीट हो रहा है कि आपको ये जो टाइम है सब बचा रहे हैं, उस टाइम को आप दूसरे जगह कहीं यूटिलाइज कीजिए जिससे आपका लाइफ बन सके। तो दोस्तों एक छोटा सा सजेशन था, जो स्टूडेंट ऐसे करते हैं उनके लिए, सभी स्टूडेंट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, सभी स्टूडेंट ऐसे नहीं करते हैं, सभी स्टूडेंट ऐसे नहीं करते हैं, हर कोई अपने अपने एंगल से सोचता है, ठीक है। तो हमारा एक सजेशन था, आपको अगर सजेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा और बुरा लगा तो भी बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि हमारे भाई बहन जितने भी हैं उन सभी को इस, इसके बारे में अच्छे से गाइडेंस मिल सके। तो दोस्तों चलिए वीडियो को यहाँ पर अंत करते हैं। ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा और प्यार बरसाए रखिएगा। जय हिंद।